सरोकार।
नमस्कार, मैं हूं ईशा भार्गव। स्वागत है आपका प्राइम उत्तर प्रदेश में। अयोध्या में राम मंदिर में प्राण प्रतिष्ठा बाईस जनवरी को जाएगी। बता दें कि मंत्री सुरेश कुमार खन्ना ने ट्वीट कर इसकी जानकारी दी है। राम मंदिर का सत्तर प्रतिशत निर्माण पूरा हो चुका है। गर्भगृह के पिलर चौदह फीट तक बनकर तैयार हो चुके हैं। ये मंदिर निर्माण तीन चरणों में पूरा होगा। पहला चरण अगस्त दो हज़ार तेईस तक पूरा होगा, वहीं दूसरा चरण दिसंबर दो हज़ार चौबीस में, जबकि दो हज़ार पच्चीस तक मंदिर आकर आकार ले चुका होगा। जनवरी दो हज़ार चौबीस में मंदिर में दर्शन पूजा शुरू हो सकेगा। मंदिर निर्माण में करीब आठ सौ करोड़ रुपए खर्च हो चुके हैं। कुल खर्च का अनुमान करीब अठारह सौ करोड़ रुपए लगाया जा रहा है। अतीक और अशरफ मर्डर केस में सुप्रीम कोर्ट ने यूपी सरकार से जवाब मांगा है। वहीं अदालत ने मर्डर केस की डिटेल रिपोर्ट मांगी है। पूछा उन्होंने पूछा है कि सरकार बताए कि उस दिन क्या हुआ और जांच में अब तक क्या क्या हुआ है। इसके अलावा कोर्ट ने चौबीस फरवरी को हुए उमेश पाल मर्डर केस के आरोपियों की एनकाउंटर की रिपोर्ट भी मांगी है। कोर्ट ने यूपी सरकार से पूछा कि हत्यारों को ये जानकारी कैसे मिली कि अतीक अशरफ को अस्पताल ले जाया जा रहा है। अतीक अशरफ को ले जाए जाने वाली गाड़ी का सीधे अस्पताल क्यों नहीं ले जाया गया। मामले में अगली सुनवाई तीन हफ्ते बाद होगी। पिछले दिनों मिले अतीक के कार्यालय में खून के छींटे पुलिस और प्रशासन में भौचक्के हो गए थे, जिसकी वजह से माफिया अतीक अहमद ने चकिया स्थित दफ्तर में मिले खून के धब्बे का खुलासा हो गया है। ये खून के छींटे शाहरुख नाम के युवक के बताए जा रहे हैं। इसके बाद खुलदाबाद पुलिस ने शाहरुख को पकड़ लिया है। बताया जा रहा है कि शाहरुख नशे की हालत में अतीक के दफ्तर गया था और सरिया लगने से घायल हो गया। पुलिस के मुताबिक शाहरुख चक निरातुल चकिया का रहने वाला है। शाहरुख नशे की हालत में अतीक के दफ्तर में घुस गया था। दूसरी मंजिल पर सोने जा रहा था, तभी उसके हाथ में सरिया लग गया, जिसके हाथ जिससे उसका हाथ कट गया। जब ज्यादा खून निकलने लगा तो कमरे में उसे कपड़ा मिला, उसे खून पोंछकर उसे वहीं फेंक दिया।
वहीं मौसम में बदलाव का सिलसिला जारी है। यूपी वासियों को गर्मी से राहत मिल चुकी है, मौसम खुशनुमा हो गया है। बता दें ये सुहावना मौसम का हाल अब ऐसे ही तीस अप्रैल तक रहेगा। मौसम विभाग के मुताबिक अगले दो दिन मौसम में ज्यादा उलटफेर की संभावना है। वह भी मौसम वहीं मौसम विभाग ने एक बार फिर तीस जिलों के लिए बारिश आंधी का अलर्ट जारी कर दिया है। इन तीस जिलों में कुछ इलाके ऐसे हैं जहां ओले भी गिर सकते हैं और वहीं कानपुर में आंधी के साथ बारिश हुई। बता दें कि दो दिन में ही अंधेरा छा गया। वहीं आगरा में देर रात तेज हवाएं भी चली। अभी बादल छाए हुए हैं, बारिश की आशंका भी है। अगली खबर ग्रेटर फरीदाबाद से है, जहां सेक्टर में रहने वाले ग्रामीण पिछले पांच साल से नरकीय जीवन जीने को मजबूर हैं। ग्रामीणों और किसानों के मुताबिक यहां बनी ग्रंडुरा सोसाइटी के शिविर का गंदा पानी पिछले कई सालों से लगातार यहां जमा हो रहा है और अब आलम यह है कि जहां किसानों की उपजाऊ जमीन डूब चुकी है, वहीं ये गंदा पानी अब लोगों के घरों तक भी पहुंचने लगा है, जिसके चलते बीमारियां अपने पैर पसार रही है। आरोप है कि नगर निगम और स्थानीय विधायक को शिकायत करने के बावजूद आज भी नतीजा ढाक के तीन पात ही है।
यहाँ पे पानी भरा होता है, यहाँ पे मच्छर पैदा होते हैं, यहाँ पे बच्चे हैं छोटे छोटे बीमार पड़ते हैं। कुछ राशन वगैरह लेने जाता है तो घूम के जाना पड़ता है जी, बहुत लंबा।
क्या दिक्कत हो रही है, किस चीज़ का पानी है?
ये सीवरों का पानी है, कुछ फ्लैटों का पानी है ये।
ये जी सेक्टर छियासी में आता है, बयासी और ये उधर छियासी है और ये बयासी है।
क्या दिक्कतें हो रही है यहाँ पर?
दिक्कत ये मास्टर रोड है और ये फ्लैटों का जो भी राजेश नागर ने जो भी फ्लैट बनाए हुए हैं, जो विधायक जी है, उनका सबका पानी यहीं पे आ रहा है। ये नाड़ी लीकेज हुई पड़ी है।
देश में रेडियो कनेक्टिविटी का विस्तार करने के लिए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने सौ वाट के इक्यानवे नए एफ एस एम ट्रांसमीटरों का वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से शुभारंभ किया, जिसका सजीव प्रसारण आकाशवाणी केंद्र फतेहपुर में केंद्रीय राज्य मंत्री साध्वी निरंजन ज्योति की उपस्थिति में स्थानीय लोगों को दिखाया गया। रेडियो प्रसारण द्वारा सूचना, शिक्षा तथा मनोरंजन के कार्यक्रम प्रसारित कर सभी वर्गों के लोगों को सशक्त बनाने का श्रेष्ठ उदाहरण प्रस्तुत किया है। इस केंद्र से प्रसारित कार्यक्रम को एक सौ एक पॉइंट ज़ीरो ज़ीरो मेगाहर्ट्ज़ में फतेहपुर जिले के बीस से पच्चीस किलोमीटर के दायरे में सुने जा सकते हैं। केंद्रीय राज्य मंत्री साध्वी निरंजन ज्योति ने बताया कि पूरे भारत में सीमावर्ती जिलों को लगा करके प्रदेश के छह जिलों में भी शामिल है। एफ एम के माध्यम से हर जगह समाचार, सरकारी योजनाओं और कार्यक्रमों की जानकारी मिलती है।
माननीय प्रधानमंत्री जी ने सीमावर्ती जिलों के सहित देश के अंदर जितने भी एस्पिरेशनल डिस्ट्रिक्ट हैं उन जिलों को जोड़ते हुए एफ एम की सौगात दी है। कई बार हम लोग कल्पना करते थे कि फतेहपुर में भी एफ एम होगा क्या। जब हम कानपुर, लखनऊ या बड़ी सिटी में जाते थे तो वहाँ जैसे गाड़ी गई, एंट्री करते ही गाड़ी में अपने आप ही एफ एम चालू हो जाता था। तो मैं ये कह सकती हूँ कि इस पिछड़े ज़िले में जिसको माननीय प्रधानमंत्री जी ने एक तरह से गोद में जैसे लिया, इस ज़िले को विकास के लिए एफ एम भी हमारे ज़िले के लिए बहुत बड़ी सौगात होगी। उसमें व्यापार है, किसान है या कोई भी आदमी है अपनी गाड़ी में बैठा तो भी सुन लेगा। यद्यपि चैनल चैनलों के माध्यम से खबरें मिलती रहती हैं, लेकिन गाड़ी में बैठे हुए व्यक्ति को कैसे खबरें मिलें। एक मिनट प्रचार आता, तुरंत खबर आ जाती है देश के अंदर क्या हुआ, प्रदेश के अंदर क्या हुआ और अन्य क्षेत्रों में क्या हो रहा है, सरकार क्या काम कर रही है। इसके माध्यम से तत्काल जनता को जानकारी मिलेगी।
जिया सुसाइड केस में दस साल बाद कोर्ट का फैसला आ गया है। सी बी आई की स्पेशल कोर्ट ने actress Jiah Khan society suicide case में सूरज पंचोली को बरी कर दिया है। आपको बता दें, फैसले के वक्त सूरज कोर्ट रूम में ही थे। कोर्ट ने कहा, आपके खिलाफ सबूत काफी नहीं है, इसलिए बरी किया जाता है। सूरज पर एक्ट्रेस को आत्महत्या के लिए उकसाने का आरोप भी था। बताते चले कि जिया ने तीन जून दो हज़ार तेरह को मुंबई के अपने फ्लैट में सुसाइड किया था। अब घटना के दस साल बाद इस पर फैसला आया है। जिया की मां की शिकायत पर एक्टर और बॉयफ्रेंड सूरज पंचोली को गिरफ्तार किया गया था। बाद में जमानत मिल गई थी। लखनऊ में आज आसमान में ऐसा खगोलीय नजारा देखा जा रहा है जिसमें सूरज के चारों ओर सतरंगी इंद्रधनुषीय घेरा बना हुआ है। विज्ञान की भाषा में इस घटना को सन हेलो कहा जाता है। वैज्ञानिक के मुताबिक ये आसमान में कभी-कभी दिखने वाला अद्भुत नजारा है। इसमें सूरज के चारों ओर एक इंद्रधनुषीय घेरा बन जाता है। बता दें कि वातावरण में मौजूद बर्फ के लाखों क्रिस्टलों में से सूरज की रोशनी परिवर्तित होती है, तो इससे सन हेलो का खगोलीय नजारा दिखाई देता है। जब सूरज के चारों ओर एक छल्ले जैसी आकृति बन जाती है तो इससे सन हेलो कहा जाता है। ये एक साधारण वायुमंडलीय घटना है। वैज्ञानिकों के मुताबिक जब सूरज धरती से बाईस डिग्री के कोण पर होता है तो आसमान में मौजूद सीरस क्लाउड में मौजूदगी पानी और बर्फ के कणों से होने वाले परावर्तन की वजह से ऐसी आकृति दिखाई देती है। वैज्ञानिक कहते हैं कि भारत में इस तरह की घटनाएं काफी दुर्लभ है, लेकिन ठंडे देशों में ये घटना बेहद सामान्य है। जब सूरज के आसपास नमी भरे बादल होते हैं और वह पानी क्रिस्टल की तरह काम करता है तब ये घटना होती है। यही वजह है कि ठंडे देशों में सन हेलो दिखाना बेहद आम होता है। जैसा कि आपको बता दें, भारत में ऐसा नज़ारा पहली बार दिखा है कि आसमान में सन हेलो जैसा नज़ारा पहली बार भारत में देखने को मिला, जिसे देखकर लोग काफी हैरान हुए हैं। ये सतरंगीय इंद्रधनुषीय जैसा घेरा होता है। आपको बता दें, ये ऐसी घटनाएं दुनिया में बहुत ही अद्भुत और कभी-कभी देखने वाली होती हैं, जो कि भारत में पहली बार हुआ है। सूरज के चारों ओर बना। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने आज देश में रेडियो कनेक्टिविटी बढ़ाने के लिए सौ वाट कैपेसिटी के इक्यानवे एफ एम रेडियो स्टेशनों का उद्घाटन किया। अठारह राज्य और दो केंद्र शासित प्रदेशों के चौरासी जिलों में इन एफ एम रेडियो स्टेशनों का उद्घाटन वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए किया गया। बता दें कि उद्घाटन के दौरान पी एम मोदी ने कहा कि जब बात रेडियो और एफ एम की होती है तो इससे मेरा रिश्ता एक श्रोता का भी है और एक होस्ट का भी। फरीदाबाद में आज सुबह एक युवक का शव दूसरे किसी के मकान में फांसी के फंदे से लटका मिला, जिसके बाद पूरे इलाके में सनसनी फैल गई। खबर मिलते ही आसपास के लोग इकट्ठा हो गए और उन्होंने इसकी सूचना पुलिस को दी। लोगों का कहना है कि सूचना मिलने के बाद पुलिस मौके पर पहुंची। फिलहाल मृतक की पहचान सुनील के रूप में हुई है, जो कि हमीरपुर का रहने वाला बताया जा रहा है। वहीं पुलिस ने शव को कब्जे में लेकर पोस्टमार्टम के लिए मोर्चरी में रखवा दिया है और आगे की कार्रवाई में जुट गई है। भारतीय जनता पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष गाजियाबाद में आज उसी दफ्तर में पहुंचे जिसमें निकाय चुनाव के टिकट वितरण के बाद धक्का मुक्की और मारपीट हुई थी, जो बाद में थाने की दहलीज पर पहुंचकर मुकदमेबाजी तक पहुंच गया था। इस मौके पर प्रदेश अध्यक्ष ने सभी विरोधियों और हंगामा करने वाले लोगों को एक मंच पर लाने का प्रयास किया। आपको बता दें कि गाजियाबाद में मेयर प्रत्याशी सुनीता दयाल के दफ्तर में टिकट की घोषणा के बाद मारपीट हो गई थी, जिसके बाद वीडियो भी सामने आई थी और उस पर तमाम लोगों ने प्रतिक्रिया भी दी थी। इस पर आज भूपेंद्र चौधरी ने कहा कि हमारा हमारी पार्टी एक बड़ी पार्टी है, इसमें बहुत सारे सदस्य हैं, ऐसे में साथ ही हमारी पार्टी में लोकतंत्र भी है, तो ऐसे में तर्क वितर्क की आज़ादी है।
हरदोई में नगर पंचायत चुनाव में भाजपा प्रत्याशी के गुर्गों की गुंडई सामने आई है, जिसमें भाजपा प्रत्याशी के भाई वोट के लिए जनता पर दबाव बना रहे हैं। दो लोगों के विवाद में सत्ता पक्ष के कार्यकर्ताओं ने लाठी डंडे से लैस होकर जमकर मारपीट की। पीड़ित ने गोपमऊ चौकी प्रभारी को तहरीर देकर कार्रवाई की मांग की है। तहरीर मिलने के बाद पुलिस मामले की जांच में जुट गई है। कासगंज में विवाद के बाद प्रधान ने गोली चलाई। वहीं विवाद के बाद दूसरे दिन ग्राम प्रधान ने गांव में गांव में अंधाधुंध फायरिंग की। बता दें कि बारह साल की बच्ची को गोली लग गई। गंभीर हालत में सी एच सी पटियाली से जिला अस्पताल में बच्ची को रेफर कर दिया गया। पटियाली थाना क्षेत्र के बोहरनपुर गांव का मामला। वहीं बच्ची के परिजनों ने प्रधान सहित लोगों के खिलाफ इलाका पुलिस को तहरीर देकर कार्रवाई के लिए गुहार लगाई है। अगली खबर कुशीनगर से है, जहां निकाय चुनाव को लेकर डिप्टी सी एम ब्रजेश पाठक ने विशाल जनसभा को संबोधित किया। डिप्टी सी एम ने संबोधित करते हुए कहा कि जिस तरह केंद्र और प्रदेश के सांसद और विधायक सरकारी धन का उपयोग विकास के कार्यों में खर्च करते हैं, उसी तरह भाजपा नगर पालिका और नगर पंचायत अध्यक्ष के प्रत्याशियों को जिताने के बाद उसी तरह धन का खर्च विकास कार्यों में करेंगे। दो हज़ार चौदह में जब मोदी प्रधानमंत्री चुने गए, उस समय कांग्रेस देश को सरातल में लेती गई। मोदी ने उस चुनौतियों को बखूबी से निपटते हुए देश को विकास के पटल पर ले आए। इसी तरह दूसरी चुनौती पर दीनदयाल के सपनों को जन जन तक उतारने का कार्य किया। इसके साथ ही केंद्र सरकार की तारीफ करते हुए वह नहीं थके।
ने पूरी ताकत लगा दी है। केंद्र प्रदेश की सारी योजनाओं को हम धरातल पर उतारेंगे और नगरों का समुचित विकास करेंगे। क्योंकि धरती है, शांति की धरती है, दुनिया के पर्यटक आते हैं, इसलिए इसका विश्व स्तरीय डेवलपमेंट बहुत जरूरी है। और हम कुशीनगर को डेवलप्ड डिस्ट्रिक्ट के रूप में हम पूरी तक के साथ हुए हैं। अब देख रहे होंगे कुशीनगर की सभी सड़कों को हम चौड़ीकरण कर रहे हैं, विस्तारीकरण कर रहे हैं, इंटरनेशनल एयरपोर्ट है और सारी सुविधाएं यहाँ पर धीरे धीरे पूरी हो रही है। मेडिकल कॉलेज भी बहुत तेजी के साथ प्रगति के पथ पर अग्रसर, और जो भी योजनाएं यहाँ हैं सबको हम धरातल पर उतारेंगे।
मंत्री जी, चौबीस में राम बनने की आपने भी बात कही, शाह जी, अमित शाह जी ने भी कहा है, क्या तैयारी है जो भूमि?
पूरी तैयारियां हैं, आप जाकर के देखेंगे, आपके मन में प्रसन्नता आएगी। रामलला शीघ्र ही चौबीस में दर्शन के लिए पूरी दुनिया के लिए वहां पर मंदिर खुल जाएगा और अद्भुत नजारा होगा। पूरी दुनिया आज अयोध्या के बारे में, रामलला के बारे में चर्चा कर रही है, चिंता कर रही है। अयोध्या प्रभु राम की नगरी अद्भुत ढंग से डेवलप हो रही है।
मंत्री जी, सांसद।
फरीदाबाद में आए प्रधानमंत्री के मन की बात का सौवां एपिसोड प्रसारण होना है, जिसकी तैयारियों को लेकर आज केंद्रीय मंत्री कृष्णपाल गुर्जर ने फरीदाबाद के सेक्टर सोलह स्थित अटल कमल कार्यालय पर बीजेपी के तमाम मौजूदा कार्यकर्ताओं के साथ बैठक की। इस बैठक में पलवल होटल के सभी मौजूदा चुनिंदा कार्यकर्ता मौजूद रहे। वहीं केंद्रीय मंत्री कृष्णपाल गुर्जर की माने तो इस बार प्रधानमंत्री के मन की बात का एक विश्व रिकॉर्ड बनने जा रहा है, जिसमें लोकसभा की एक अहम भूमिका रहेगी। इसकी तैयारियों को लेकर आज तमाम कार्यकर्ताओं के साथ बैठक की गई। इस बैठक के माध्यम से कार्यकर्ताओं के द्वारा ज्यादा से ज्यादा लोगों तक प्रधानमंत्री के मन की बात का सौवां एपिसोड पहुंचे और लोग सुने, इस बात की अपील की जा रही है।
देखिए, आज फरीदाबाद लोकसभा के सभी जो चुने हुए जन जनप्रतिनिधि हैं, चाहे वो जिला परिषद के सदस्य हैं, चाहे वो नगर परिषद, नगर पालिका, नगर निगम के सदस्य हैं, चाहे वो ब्लॉक समिति के सदस्य हैं, उन सब जनप्रतिनिधियों को आज बीजेपी कार्यालय फरीदाबाद में बुलाया गया है। और क्योंकि पूरे देश में दुनिया के सबसे लोकप्रिय नेता और भारत के प्रधानमंत्री आदरणीय नरेंद्र मोदी जी की मन की बात के सौवें एपिसोड का प्रसारण तीस तारीख को सुबह ग्यारह बजे होना है। उसकी तैयारियां पूरे देश में हर लोकसभा क्षेत्र में, विधानसभा क्षेत्र में बूथ स्तर तक चल रही हैं। हर बूथ पर कार्यक्रम होगा, ये तय किया गया है।
उत्तर प्रदेश की खबरों में फिलहाल इतना ही। देश और दुनिया की तमाम खबरों के लिए देखते रहिए prime tv. नमस्कार।